नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे lesson number 18 observing space telescopes का क्वेश्चन एंड आंसर। तो देखिए यहाँ पर नंबर वन क्या है, fill in the blanks with the proper words. तो देखिए यहाँ पर ए, इसमें क्या आएगा, 400 N M and 800 N M. क्या लिखा है यहाँ पर, the wavelength of visible light is between 400 N M and 800 N M. Okay, अब यहाँ पर बी है, G M R T is use for radio waves. ठीक है, तो इसमें आपको रेडियो लिखना है। एंड सी, इसमें आपको क्या लिखना है, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। ओके, तो यहाँ पर क्या है, a certain X-ray telescope is name after scientist Subrahmanyan Chandrasekhar. And D है, the first scientist to use a telescope for space observation was Galileo. Okay, अब यहाँ पर ई है, the biggest optical telescope in India is situated at Nainital. Okay, आपको यहाँ पर नैनीताल लिखना है। अब यहाँ पर सेकेंड आ जाता है फॉर्म पेयर्स। तो देखिए एक्सरे का क्या होगा, चंद्रा, फिर सेकेंड ऑप्टिकल टेलीस्कोप, इसमें आएगा हबल, फिर यहाँ पे third Indian radio telescope GMRT, and fourth launching artificial satellite, इसमें आएगा इसरो। ओके, अब यहाँ पर थर्ड क्या है, what are the difficulties in using ground based optical telescopes, how are they overcome. तो इसका आंसर देखिए आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए ये है इसका पूरा आंसर। ओके, फिर यहाँ पर अगला फोर्थ देखिएगा क्या है, which type of telescope can be made using a concave mirror, convex mirror, plane mirror and a lens, draw diagrams of this telescopes. तो देखिए इसका आंसर ये देखिए यहाँ पर हमने डायग्राम ड्रॉ किया है, आप देख सकते हो। अब यहाँ पर देखिए अगला है, study the figure and answer the following questions. तो यहाँ पे ये जो फिगर दिया हुआ है आपको क्या करना है, इसकी स्टडी करना है और फिर यहाँ पर जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनके आंसर्स आपको देने हैं। ओके, तो देखो यहाँ पर ए क्या है, what type of telescope is shown in the figure. तो इसका आंसर मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए। उसके बाद यहाँ पर बी क्या है, label the main parts of the telescope. तो देखिए यहाँ पर हमने मेन पार्ट्स को क्या किया है, लेबल किया है, मतलब उनके नाम लिखे हैं। फिर यहाँ पर C, which type of mirror does the telescope use. तो देखिए इसका आंसर आप देख सकते हो, the telescope has use the concave mirror. फिर यहाँ पर D, what other type of telescope uses a curve mirror. तो देखिए इसका आंसर आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, another telescope which uses a concave mirror is Cassegrain type of optical telescope. चलिए अभी नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर ई क्या है, explain the working of the above telescope. तो देखिए इसका आंसर मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा।
ओके, फिर यहाँ पर सिक्स वन क्या है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। इसमें ए है explain the construction of Galileo's telescope. तो इसका आंसर देख लीजिए, आपके स्क्रीन पर है, डायग्राम हमने बनाया और फिर यहाँ पर लिखा भी है। फिर उसके बाद यहाँ पर B explain the construction of radio telescope. तो देख रहे होंगे आप, ये देखिए रेडियो टेलीस्कोप और इसके बारे में हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आपको, अ, पूरा आंसर मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, फिर उसके बाद हाफ हाफ करके दिखाऊंगी जिससे आप देख पाएंगे इसको अच्छे से। ओके, तो पूरा आपने देख लिया। चलिए अभी आपको पहले तो ये बनाना है, फिर आपको ये लिखना है, ठीक है, देख लीजिए ये आपको क्या करना है, लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर सी है, why are optical telescopes located in uninhabited places on mountains. तो देखिए इसका आंसर आपके स्क्रीन पर है, ठीक है। अब यहाँ पर डी क्या है, why can an x-ray telescope not to not be based on the earth. तो देखिए इसका आंसर ये देखिए, ये रहा इसका आंसर। तो यहाँ पर हमने इस लेसन का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट किया। तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी भी हेल्प मिली है तो आप प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.